Assalamualaikum, Welcome to StudentTube आज के इस लेक्चर में हम बात करेंगे Chapter No. 5 Factorization HCFN Squared Roots Exercise 5.4 Question No. 3 Factorize आज का question है, वो है Question No. 3 का Part 6 AX12 Plus AY12 बहुत ही जादा सिंपल है सबसे पहले से एक बार इसी तरह से उतार लेंगे AX12 Plus AY12 इसके बाद यहाँ पर हम A को common ले लेंगे और अंदर हो जाएगा X12 Plus Y12 ठीक है अब यहाँ पर हम अगर X और Y को Factorize करें तो यहाँ पर यह हो जाएगा A common इसी तरह रहेगा X के उपर अगर हम दे दे 4 का cube और इसी तरह से Y4 का cube तो यह 4 फ्रीजा 12 ही रहेगा ठीक है इसके बाद यहाँ पर formula apply हो जाएगा A cube plus B cube का ठीक है जो की equal होता है A plus B और A square minus A B plus B square ठीक है तो अब formula इस पर apply करेंगे तो यह हो जाएगा A इसी तरह से आएगा अब A plus B क्या है हमारा X और Y ठीक है दरम्यान में plus है X plus Y तो X4 plus Y4 ठीक है और फिर आगे X4 का square minus A B है तो X4 B है तो Y4 और plus B की जगा Y4 का square आगे A X4 plus Y4 इसी तरह से आया अंदर हो जाएगा X4 टूजा होता है 8, 4, 4 जा नहीं करेंगे क्योंकि यह एक variable है minus X4 Y4 और plus Y4 टूजा 8 आंसर तो यह ता हमारा आज का question बहुती ज़्यादा simple और easy उमीद करते हूं आपको अच्छे समझ आ गया होगा मजीद questions के लिए मिल चैनल को कर दें subscribe साथ है अपने classmates and friends से share भी जरूर कीजेगा मिलते हैं next video में तब तक के लिए Allah हाफिज